आज की जो सच्ची घटना मैं लेकर आई हूँ, इसमें फेसबुक से होता है एक लड़के को प्यार, जिसके चक्कर में अपने माता पिता दोनों की ले लेता है जान। घटना को अगर पूरा जानना है तो आपको हमारे साथ वीडियो के अंत तक बने रहना होगा। राम राम, नमस्कार। मैं महक चौधरी लेकर आई हूँ आपके सामने दिल्ली के जामिया नगर की सच्ची घटना। यहाँ पर एक परिवार रहता है, जिस परिवार में एक बेटा है, दो माता पिता हैं, तीन ही लोगों का परिवार है। इसमें जो माता पिता हैं और उनका बेटा अब्दुल रहमान शाम को खाना खा के सोते हैं, तभी माता पिता अंदर सोते ही रह जाते हैं। और जब सोते हुए माता पिता रहते हैं तो सुबह उठकर जो रहमान है वो चारों तरफ़ शोरगुल मचा देता है और कहता है कि मेरे मम्मी अब्बू, यानी कि मेरे अम्मी अब्बू अब तक भी नहीं जगे हैं। इस बात को सभी पड़ोसियों से कहता है, पड़ोसी भी दरवाज़ा खुलवाने की कोशिश करते हैं, लेकिन तभी कोई पुलिस को भी कॉल कर देता है और पुलिस भी मौके पर पहुँच जाती है। जैसे ही पुलिस की निगरानी में दरवाज़ा खोला जाता है तो वहाँ पर उसके मम्मी और पापा मृत अवस्था में ज़मीन पर पड़े हुए थे और जब ज़मीन पर उनका डेड बॉडी वो देखता है तो रहमान वहाँ पर ज़ोर ज़ोर से रोने लगता है और कहता है कि मेरे अम्मी अब्बू की तो किसी से भी लड़ाई भी नहीं थी, आखिरकार इनके साथ ऐसा किसने किया। पुलिस भी उनके अम्मी और अब्बू के सबको पोस्टमार्टम के लिए भेजती है और जब पोस्टमार्टम की जो रिपोर्ट है उसका सभी इंतज़ार करते हैं। कुछ दिन बाद उसकी रिपोर्ट जब आती है तो उससे खुलासा होता है कि इनकी जो डेथ हुई है वो दम घुटने की वजह से हुई है। लेकिन पुलिस के हाथ तो कुछ भी नहीं था। अब पुलिस इस केस को सॉल्व करने के लिए प्रॉपर तरीके से इन्वेस्टिगेशन करती है और बार बार उनका शक रहमान पर ही जाता था, क्योंकि उनके अम्मी अब्बू के ना तो कोई दुश्मन था, ना ही उनका कोई ऐसा मानसिक तौर पर वो परेशान थे जिससे कि वो कुछ ऐसा कर सकें। तभी अब पुलिस के शक पर पुलिस जो रहमान का कॉन्टैक्ट डिटेल है उसका कॉल डिटेल निकलवाती है और जब कॉल डिटेल आती है तो उसमें एक व्यक्ति का नंबर आता है, जिस व्यक्ति का नंबर होता है नदीम खान नाम होता है। नदीम खान से उसके माता पिता जिस शाम सोए हुए थे, यानी कि उनकी डेथ से करीबन दो घंटे पहले रहमान की बात हुई थी नदीम खान से। अब क्या बात हुई थी ये बात पुलिस को जाननी थी, जिसके जिस शक के बिहाफ पर अब रहमान को पुलिस कस्टडी में लिया जाता है और उससे पूछताछ की जाती है। उससे पूछताछ की जाती है कि हमें कहा जाता है पुलिस के द्वारा कि हमें नदीम खान ने सब कुछ बता दिया है, अब तुम बताओ तुमने ऐसा क्यों करवाया। बस इतना ही कहना था और अब रहमान अपनी सारी पोल पर पोल जो पट्टी होती है उसको खोल देता है। वो कहता है कि मैं नंदनी नाम की एक लड़की से प्यार करता था जो कि मुझे फेसबुक पर मिली थी और जिसके बगैर मैं रह नहीं सकता था।
लेकिन मैंने अपने माँ बाप से जब बात की, शादी की, तो उन्होंने शादी के लिए सख्त मना कर दिया और शादी के लिए मना किया तो किया, मेरी शादी एक और लड़की से करा दी, जिसके साथ मैं कतई भी खुश नहीं था, लेकिन उनकी खुशी के लिए मुझे कुछ दिन रहना पड़ा। लेकिन जब मैंने ठान लिया कि मैं इनके साथ अब नहीं रह सकता, तो मैंने एक प्लान बनाया और उस प्लान के तहत सबसे पहले तो मैंने अपनी पत्नी को परवीन, यानी कि साजिया परवीन उसकी पत्नी का नाम था, उसको तलाक दिया। और जब वो यहाँ से चली जाती है तो उसके बाद मैंने ही जो मेरा दोस्त था नदीम खान और उसके दो दोस्तों से बात करके, वो शाम को हमारे घर आते हैं जब मेरे माता पिता सो जाते हैं, उसके बाद हम दरवाज़ा खोलता हूँ मैं और तब वो लोग अंदर आते हैं और वो कमरे में जाके मेरे माता पिता के साँसें बंद कर देते हैं, यानी कि गला घोट कर उनको वहीं मौत की नींद सुलाकर और फिर मैं उनको यहाँ से निकाल देता हूँ। जैसे ही सब इस बात को सुनते हैं तो सब बहुत परेशान हैं कि एक ही बेटे को पैदा किया और उसने एक फेसबुक के प्यार के लिए अपने उन माता पिता को मौत की नींद सुला दिया, जिन्होंने उसको पाला पनौसा, बहुत ही अच्छी पढ़ाई कराई, लेकिन उसने एक भी नहीं सुनी अपने दिल की, ना समाज की, ना किसी भी चीज़ की और अपने माता पिता की जान ले ली अपने एक छोटे से हट की वजह से। वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। इन कहानियों को लाने का मेरा सिर्फ एक ही उद्देश्य होता है कि आप लोग इनसे कुछ ना कुछ सीख लें, जिससे कि भविष्य में आपके साथ ऐसा कुछ ना हो। बच्चे अगर मेरा वीडियो देख रहे हैं तो उनसे भी मेरी रिक्वेस्ट है कि कोई प्यार काम नहीं आता है। जब आपका 20 साल पुराना प्यार काम नहीं आया आपके हिसाब से, तो चार महीने का प्यार क्या काम आएगा। तो अपने आप को सचेत रखिए, बचकर रहिए, प्यार से रहिए, रिश्तों की अहमियत को समझिए। बहुत जल्द फिर आती है ऐसी एक सच्ची घटना के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।